चलिए जानते हैं आज शाम की हिमाचल प्रदेश की सभी जिलों की सेलेक्टेड काम की बड़ी खबरों को। पर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए। ओल्ड पेंशन पर हिमाचल का होगा अपना मॉडल, कैबिनेट मेमोरेंडम तैयार करने को हो रही बैठकें। जी हां, हिमाचल में करीब 20 साल के लंबे अंतराल के बाद ओल्ड पेंशन को बहाल करने की प्रक्रिया पर पहली मार्च को बुलाई गई कैबिनेट की बैठक में फैसला हो सकता है। मुख्य सचिव प्रबोध सक्सेना की वित्त विभाग के अधिकारियों के साथ रोज बैठकें हो रही है। इनमें कैबिनेट मेमोरेंडम फाइल्स करने से लेकर स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर यानी एसओपी जारी करने के ड्राफ्ट पर चर्चा हो रही है। अब तक मिली सूचना के अनुसार ओल्ड पेंशन को बहाल करने के लिए हिमाचल का अपना अलग मॉडल होगा। यह मॉडल पूरी तरह छत्तीसगढ़ पर आधारित नहीं होगा और कुछ बदलाव भी राज्य सरकार अपनी वित्तीय स्थिति के अनुसार यहां कर सकती है। एलटी शास्त्री का टेट भी मान्य, प्रदेश के सरकारी स्कूलों में नए नियमों के आधार पर मिलेगा टीजीटी पदनाम। जी हां, राज्य के सरकारी स्कूलों में अब संस्कृत और हिंदी विषय में एलटी और शास्त्री का टेट भी मान्य होगा और इसी आधार पर इन शिक्षकों को टीजीटी पदनाम मिलेगा। दरअसल कई क्षेत्रों में इस बारे में असमंजस की स्थिति बनी हुई थी कि यदि टीजीटी का पदनाम चाहिए तो टीजीटी का ही टेट होना अनिवार्य है, लेकिन अब प्रारंभिक शिक्षा विभाग ने इस बारे में स्पष्ट आदेश जारी किए हैं। इन आदेशों में कहा गया है कि टीजीटी पदनाम के लिए शास्त्री और एलटी अभ्यर्थी जिनके पास टेट और बीएड की योग्यता है उन्हें यह पदनाम दिया जाएगा। यानी टीजीटी पदनाम के लिए विषय अलग होंगे, लेकिन टेट की मान्यता संबंधित सब्जेक्ट की ही होगी। बिलासपुर में बसेगा बड़ा इंडस्ट्रियल एरिया, उपायुक्त ने दिए 1000 बीघा जमीन चिन्हित करने के निर्देश। जी हां, बिलासपुर जिला में रोजगार के ज़्यादा से ज़्यादा अवसर सृजित करने के मकसद से एक बहुत बड़ा औद्योगिक क्षेत्र विकसित करने के लिए कवायद शुरू कर दी गई है। इस संदर्भ में सभी चारों उपमंडलाधिकारियों के साथ बैठक कर जल्द से जल्द पाँच से एक हज़ार बीघा जमीन चिन्हित करने के लिए निर्देश जारी किए हैं। खास बात यह है कि industrial area Kiratpur, Nerchowk four lane और Bhanupalli Bilaspur Beri broad gauge railway line के आसपास विकसित किया जाएगा। उपयुक्त साइट सिलेक्शन के बाद आगे की कार्ययोजना को अंतिम रूप दिया जाएगा। यह इनिशिएटिव नए उपायुक्त आबिद हुसैन सादिक ने लिया है। उनका दावा है कि अगले एक साल में परिणाम सामने दिखेंगे। उन्होंने बताया कि जमीन चयन कर सरकार से नोटिफाई करवाया जाएगा।
हिमाचल सरकार ने नहीं लिया महंगा लोन, ड्रॉप की 700 करोड़ की बीड। जी हां, हिमाचल सरकार ने 2000 करोड़ लोन लेने की नोटिफिकेशन जारी करने के बावजूद लोन का एक हिस्सा छोड़ दिया है। 14 फरवरी को हिमाचल सरकार ने दो किस्तों में 2000 करोड़ ऋण लेने का फैसला किया था। इसमें एक किस्त 1300 करोड़ की थी, दूसरी 700 करोड़ की। यह इसलिए किया जा रहा था ताकि रीपेमेंट के लिए शेड्यूल बनाया जा सके। 1300 करोड़ रुपए का लोन 15 साल की अवधि के लिए राज्य सरकार ने ली थी और 700 करोड़ का लोन 9 साल की अवधि के लिए लिया जा रहा था। कर्मचारी चयन आयोग पर शुरू हुई सियासत, एसएससी पर बरपा हंगामा। जी हां, यहां शायद चोरी भी हुई है और डाका भी डाला गया है, इसलिए हंगामा बरपा है। पिछले दिनों कर्मचारी चयन आयोग को भंग करने के बाद प्रदेश में सियासत गरमाई हुई है। विपक्ष में बैठी बीजेपी को एक तरफ जहां सरकार पर हावी होने के लिए मुद्दा मिल गया है, वहीं कांग्रेस आक्रामक होते हुए यह जस्टिफाई कर रही कि ऐसा निर्णय लेना जरूरी था। दरअसल जांच एजेंसियों की रिपोर्ट ने सरकार को जो रिपोर्ट सौंपी है उसमें बताया गया है कि यह टॉप से लेकर बॉटम तक हर कोई गड़बड़ झाले के इस खेल का हिस्सा रहा है। मुख्यमंत्री ने भी पिछले दिनों मीडिया से बातचीत में इस बात का जिक्र किया है कि ऊपर से लेकर नीचे तक सब इस मामले में संलिप्त है और दोषियों पर एक एक करके कार्रवाई होगी। पुलवामा में फिर टारगेट किलिंग, आतंकियों ने कश्मीरी पंडित की गोली मारकर कर दी हत्या। जी हां, जम्मू कश्मीर में टारगेट किलिंग की घटना सामने आई है। आतंकियों ने रविवार को पुलवामा में कश्मीरी पंडित की गोली मारकर हत्या कर दी। मृतक की पहचान काशीनाथ शर्मा पुत्र संजय शर्मा के तौर पर हुई है। काशीनाथ अपने गांव में एक सशस्त्र गार्ड के रूप में काम करता था। आतंकियों ने इस घटना को उस समय अंजाम दिया जब काशीनाथ स्थानीय बाजार जा रहा था। गोली लगने के बाद घायल को अस्पताल ले जाया गया, जहां उसकी मौत हो गई। घटना के बाद सुरक्षा बलों ने पूरे इलाके की घेरेबंदी कर आतंकियों की धरपकड़ के लिए सर्च अभियान शुरू कर दिया है। हमीरपुर में पंजाब नेशनल बैंक में चोरों ने लगाई सेंध, लंबलू ब्रांच की जला दी 150 फाइलें। जी हां, पंजाब नेशनल बैंक लंबलू में शनिवार देर रात शातिरों ने दीवार में सेंध लगा दी। दीवार में गड्ढा कर अंदर घुसे दो शातिरों ने अंदर रखी हुई लगभग 150 फाइलें जला दी हैं। चोरों ने बैंक के सेफ को भी तोड़ने का प्रयास किया है। बैंक के अंदर घुसने की यह वारदात सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गई है। बताया जा रहा है कि चोर रात लगभग तीन बजे दीवार तोड़कर बैंक के अंदर घुस गए। अंदर घुसने के बाद इन्होंने हर तरफ पैसों की तलाश शुरू की, लेकिन हाथ कुछ नहीं। बाद में उन्होंने बैंक के लॉकर को भी तोड़ने का प्रयास किया। चोरों के बैंक में घुसते ही अलार्म सिस्टम से अधिकारियों के मोबाइल पर मैसेज चला गया। बैंक अधिकारियों के मोबाइल पर मैसेज पहुंचते ही अधिकारी मौके पर पहुंचे। यहां का देखा तो बैंक के गेट के अंदर से धुआं निकल रहा था। बाद में दमकल विभाग को सूचित किया गया तथा पुलिस को भी इसकी सूचना दी गई। दमकल विभाग ने मौके पर पहुंचकर आग को नियंत्रित किया तथा पुलिस ने भी मामले की जांच शुरू कर दी है। पंजाब नेशनल बैंक में सेंध लगाकर घुसे इन चोरों का पता लगाने के लिए अब सीसीटीवी फुटेज को खंगाला जा रहा है।
जेबीटी के लिए इंटरव्यू पहली मार्च से बैच आधार पर साक्षात्कार निर्धारित। जी हाँ, उप निदेशक प्रारंभिक शिक्षा कांगड़ा कार्यालय द्वारा जेबीटी के विभिन्न पदों के लिए पहली और दो मार्च 2023 को बैच आधार पर साक्षात्कार निर्धारित किए गए हैं। उप निदेशक प्रारंभिक शिक्षा मोहिंद्र कुमार धीमान ने बताया कि साक्षात्कार का आयोजन नर्सरी मिडिल स्कूल धर्मशाला में किया जाएगा। उन्होंने बताया कि जिला कांगड़ा से संबंध रखने वाले पात्र अभ्यर्थियों का साक्षात्कार एक मार्च तथा अन्य जिलों के पात्र उम्मीदवार दो मार्च को साक्षात्कार के लिए आ सकते हैं। उन्होंने बताया, साक्षात्कार में भाग लेने के लिए उम्मीदवार का नाम संबंधित रोजगार कार्यालय में दर्ज होना चाहिए। उन्होंने बताया कि इस चयन प्रक्रिया में आरएनपी नियमों के तहत निर्धारित योग्यता पूर्ण करने वाले अभ्यर्थी भाग ले सकते हैं। इसके अतिरिक्त अभ्यर्थी JPT, DEd, DElEd, BEd, DSE समक्ष हो तथा जेपीटी टेट पास हो। मणिकर्ण के छलाल गांव में अढ़ाई मंजिला मकान चढ़ा आग की भेंट, लाखों की संपत्ति जलकर राख। जी हां, मणिकर्ण घाटी के छलाल गांव में एक अढ़ाई मंजिला मकान आग लगने से जलकर राख हो गया। आगजनी की इस घटना में पीड़ित कुंदन और राजकृष्ण के परिवार को लाखों का नुकसान हुआ है। सूचना मिलते ही दमकल विभाग की टीम भी मौके पर पहुंची, लेकिन घर काष्ठकुंज शैली का होने के चलते आग पर काबू पाना मुश्किल हो गया और देखते ही देखते घर स्वाहा हो गया। आग पर काबू नहीं पाया जा सका। आग लगने के कारणों का अभी पता नहीं चल पाया है। ऐप पर दिखेगा पंचायतों का हिसाब किताब, पंचायतों को विकास के लिए कितना पैसा मिला, मिलेगी जानकारी। जी हां, पंचायती राज विभाग में चल रही विभिन्न योजनाओं के तहत किस पंचायत को कितना पैसा आवंटित किया गया है और पंचायत ने कितने पैसे का उपयोग किया है, यह सब जानकारी ई ग्राम स्वराज ऐप पर मिलेगी। ई ग्राम स्वराज पोर्टल ग्राम पंचायतों के ऑनलाइन रिकॉर्ड को बनाए रखने के लिए वेब आधारित पोर्टल है, जो पंचायती राज संस्थानों के लिए विकेंद्रीकृत योजना, प्रगति रिपोर्टिंग और कार्य आधारित लेखांकन में पारदर्शिता सुनिश्चित करने पर ध्यान केंद्रित करता है। भारत सरकार की ओर से यह ऐप तैयार किया गया है। इसे पंचायती राज के लिए सरलीकृत कार्य आधारित लेखा अनुप्रयोग के रूप में जाना जाता है। लोगों को इस ऐप के बारे में जागरूक करने के लिए पंचायती राज विभाग की ओर से एक कार्यशाला का आयोजन किया गया था। रोजाना लगने वाले ट्रैफिक जाम से मिलेगा शिमला को छुटकारा, फील्ड में उतरे पुलिस अधिकारी। जी हां, शिमला में ट्रैफिक जाम से निजात दिलाने के लिए शनिवार को पुलिस ने शहर में ट्रायल किया। पुलिस ने ट्रैफिक में कुछ बदलाव किए। इसके तहत सोलन व निचले हिमाचल की तरफ से आने वाले वाहनों को अब दूसरे रूट से भेजा जाएगा।
अब घुमारवीं शहर में नियमों की अवहेलना करने पर ऑनलाइन होंगे चालान, इन बातों की रखें खास ध्यान। जी हां, घुमारवीं शहर के यातायात पर नज़र रखने के लिए पिछले महीने जो तीसरी नज़र का पहरा यानी इंटेलिजेंट ट्रैफिक मैनेजमेंट सिस्टम लगाया गया था, अब ये सिस्टम लागू हो गए हैं, जिसके चलते अब ऑनलाइन ही चालान कट जाएगा। मंडी में बन रहे शिवधाम को लेकर राजनीति तेज, कांग्रेस बीजेपी में जोरों पर वार पलटवार। जी हां, मंडी अंतर्राष्ट्रीय शिवरात्रि के दौरान शिवधाम का मुद्दा गर्माता हुआ नजर आया। मंडी में बन रहे शिवधाम को लेकर कांग्रेस और बीजेपी के बीच वार पलटवार देखने को मिल रहा है। अंतर्राष्ट्रीय मंडी शिवरात्रि के शुभारंभ के मौके पर मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने कहा कि शिवधाम प्रोजेक्ट के लिए पूर्व बीजेपी सरकार ने कोई बजट आवंटित नहीं किया। शिवधाम प्रोजेक्ट और मंडी इंटरनेशनल एयरपोर्ट के नाम पर केवल जनता को गुमराह करने का काम किया गया है। हिमाचल प्रदेश अग्निशमन विभाग में खाली पड़े हैं चार सौ अड़तालीस पद, बीते पाँच साल में आग की घटनाओं से अरबों रुपए का नुकसान। जी हां, सर्दियों के मौसम में अक्सर हिमाचल प्रदेश के अलग अलग इलाकों से आग लगने की घटनाएं सामने आती है। गर्मियों के मौसम में जंगलों की आग परेशानी बढ़ाती है। प्रदेश में आग की घटनाओं में हर साल करोड़ों रुपए का नुकसान होता है। इसी भयावह आग की वजह से कई परिवारों का जीवन तबाह हो जाता है। हैरानी की बात यह है कि हिमाचल प्रदेश अग्निशमन विभाग में कुल चार सौ अड़तालीस पद खाली पड़े हुए हैं। प्रदेश में डिविजनल फायर ऑफिसर के दो, स्टेशन फायर ऑफिसर के संतावन, फायर ऑफिसर के अठारह, लीडिंग फायरमैन के बीस, फायरमैन के तीन सौ तिहत्तर और पंप ऑपरेटर के छब्बीस पद खाली पड़े हुए हैं। एचआईवी से ग्रसित मरीजों के लिए नाहन में कल से होगा एआरटी सेंटर, अब तक नहीं थी इलाज की सुविधा। जी हां, सिरमौर जिले के एचआईवी से ग्रसित मरीजों को अब बाहरी शहरों में दाएं बाएं नहीं भटकना पड़ेगा। Doctor Y S Parmar college एवं अस्पताल नाहन में उन्हें इलाज के साथ साथ दवाओं की सुविधा उपलब्ध होगी। ऐसे में मरीजों को काफ़ी सहूलियत मिल सकेगी। दरअसल मेडिकल कॉलेज में एआरटी सेंटर के लिए जगह चिन्हित कर इस सेंटर में चिकित्सीय टीम की भी तैनात कर दी गई है। इस सेंटर में डॉक्टर, नर्स, काउंसलर, दवा आदि की सुविधा उपलब्ध होगी।